कि जो अमरीका है वो यह कहा रहा है कि पाकिस्तान ने यह कहा है कि हम अमरीका को एर स्पेश दे देंगे अगर अमरीका जो है वो हमारे इंडिया के साथ तालुकाद ठीक ना दे और हम M.O.U. साइंड करेंगे और उन बहुत ने तो आज है में ऑर नीज के साथ इस वीडियो में आपको ऐसी न्यूज पता चलेंगे जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे और आपको सुनने में बहुत अच्छा लेंगा आगया ना उड़ पार की नीची जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना पाकिस्तानियों का है कहना अमिरीका को कि अगर आप हमारे इंडिया के साथ रिलेशन अच्छा कर दोंगे तो हम आपको अपना स्पेस स्टेशन दे देंगी जी हाँ दोस्तों यहाँ न्यूज 100% रिहल है क्योंकि यह एक पाकिस्तान की जो एंकर है कमरचियों का यह दावा है कि पाकिस्तानियों ने कुछ इस तरगी की मांग इस बार अमिरीया को की है दोस्तों तो दोस्तों पूरी न्यूज जानने के लिए इस वीडियो को लास्त दरू देखेएगा यहाँ बहुत जाड़ा इंटरस्टिंग होने वाला है हम आपको मिलेंगे नेक्स वीडियो के साथ धन्यवाद पाकिस्तान के लिए हर रोज एक नई कॉंट्रोगर्सी आ जाती है जबके इस वकत पाकिस्तान के वजीर आज़म सौदी अरब हैं पहुंच गए हैं और सुनने में आ रहा है कि वो एक दिन पहले चले गए हैं जाना एक दिन बाद में था लेकर वो पहले ही शायद चले गए पाकिस्तान के जो इंटीरियर मिनिस्टर है वजीर दाहला वो दुबई में है इंफर्मेशन मिनिस्टर सुनने में आ रहा है दुबई में है और जो पाकिस्तान की इस वक्त सबसे बड़ा प्राब्लम है जो एक इंटरनल नैशनल सेक्यूरिटी इशू है वो यह है कि जो मिलिटेंट बैंड से जो मजभी जमात है तहरीक लबैक वो लहौर से इसलामबाद आ रही है और इसलामबाद और सारे शहरों में पैने कैंड लेकिन इस सब के बीच में बड़ी खबर यह है कि जो अमरीका है वो यह कह रहा है कि पाकिस्तान ने यह कहा है कि हम अमरीका को एर स्पेस दे देंगे अगर अमरीका जो है वो हमारे इंडिया के साथ तालुकाद ठीक ना दे और हम MOU साइन करेंगे और उन्हें कहा है यह पाकिस्तान ने यह डिजायर शो की है तो इसका मतलब है जो रीसेंड़ी अमेरिकन्स पाकिस्तान आये थे तो उन्होंने जारी बात है बहुत सारी आप्शन स्टेबल पर रखी होंगी तो यह जो चीज है कि अगर हम एक मेमरेंडम आफ अंडरस्टैंडिंग MOU साइन करने को त्यार है अगर अमरीका जो है वो हमारे इंडिया के साथ रिलेशन्शिप को मैनेज करने में मदद करे और जो यह एक बहुत वड़ी चीज है जबकि मज़ए की बाद है कि पाकिस्तान के जो फॉरन आफिस है वो उसने काया कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं और अमरीका ने यह बिसकली CNN की रिपोर्ट आई है जिसको मैं कोट कर रहा हूँ और पाकिस्तान के फॉरन आफिसने में नो कहा है कि यह ऐसी कोई बात नहीं है और जो बाइडन एड्मिस्टेशन है वो इसक्त का जा रहा है कि वो पाकिस्तान के साथ ये अग्रिमेंट फॉर्मलाइज करने में बिलकुल त्याज है त्यार बैठी हुई और एग्रिमेंट बिलकुल होने को है कि जहां पे पाकिस्तान अपनी एर स्पेस देगा military and intelligence operations के लिए इन अफगानस्तान और इस पे जो CNN ये कहता है कि मारे पस तीन sources हैं जिन से हम ने ये बाते पूछी और Congress में इदर उदर और जगों पे भी जिन्हों ने हमें ये confirm किया है तो ये हमने खबर दी है लेकिन हमेशा की तरह जारी बात है पाकस्तान का foreign office उसके अंदर इतनी जान नहीं है क्योंकि देखें इमरान खान साब तो कहते है absolutely no absolutely no जो है वो एक important चीज है कि इमरान खान साब क्या उसकी price पे करनी पड़ेगी इमरान खान साब चाहते हैं कि इंडिया के साथ dialogue किया था वो 2004 से लेके 2007 तक जो एक composite dialogue हुआ बाद में वो फिर comprehensive dialogue में भी shift हुआ जब सुश्मा सिराज साभा पाकसान आती थी एक लफा आई शायद आई प्रामिस्टर मोधी की पहले term में तो उन्होंने comprehensive dialogue में convert किया composite dialogue को ये चीज़े बहुत पहले आप अमरीका से favor ले सकते थे अभी जब अमरीका जा रहा है तो आप इंडिया के बारे में ये favor लेना चाह रहे हैं कि जी इंडिया हमसे वो हमारे से normalize करे अब इमरान खान साब इंडिया के बारे में भी बड़ी positions दे चुके हैं ले चुके हैं हमने बात नहीं करनी और इन्हों ने कहा था है अमरान खान साब ने कहा था कि मैं हम अमरीका को basis नहीं देंगे लेकिन ये बात हो रही है air space की तो दो जारी बाता अलादा चीज़ें हैं क्योंकि अमरीका जो है वो military and intelligence operation करने जा रहा है तो अब देखना ये है कि क्या इमरान खान साब तो कि general public की अंदर पाकिस्तान में इतनी maturity नहीं है कि वो समझ सकें कि basis में क्या फरक है और हवा में जो है वो air space इस्तमाल करने का क्या फरक है और लो जी दे दी अब क्या पता है कि वो वाकई कहीं पर तो कि माजी में तो इस तरह होता रहा है कि जनम शर्ण जो थे यही होता है difference in a dictator and a democrat dictators होते हैं they are not answerable they do not answer and report to anyone जो democrats होते हैं जो democratic governments होती हैं they are answerable to the parliament अगर parliament के अंदर जानो हमारे जैसी parliament ना ओ जो सारी opposition मिटी मिटी opposition कर रही है opposition के उपर cases हैं तो वो कोई कोई बात करने को त्यार ही नहीं है वो सारे अपनी अपनी जान बचाएं के वो national security और foreign policy और हुकूमत की accountability पर question करें वो तो सारे बचेरे उनको पता आज नैप पकड़ के लेज़ेगी कल नैप पकड़ के जाएं कि तो सारी opposition तो compromise हो चुकी है विचारी उन लोगों ने क्या opposition करनी है opposition तो इस लोगत पाकिस्तान की मजबी चमातें कर रही है जो सड़कों पे दना रही है पलीस वालों को कतल कर देती है और और को पूछने वाला भी नहीं है यह जो चीज है क्योंकि अमरीका ने दाइश के खिलाफ अटैक करने है अफगानस्तान में और आपको याद होगा कि अभी भी सुनने में आ रहा है कि जो अमरीका जो है वो पाकिस्तान की एर स्पेस इस्तमाल कर रहा है जो माजी में जो intelligence gathering efforts जो हमारे एर कोरिडर जो है वो